नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं RCN news. आज हम बात करेंगे अभी की बड़ी खबर के बारे में। आज के विभिन्न समाचार पत्रों में आपसे संबंधित कई खबरें छपी हुई हैं जो कि आपके लिए अति महत्वपूर्ण हैं, इसलिए वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत करिएगा। तो आइए पहली खबर के बारे में जान लेते हैं। पहली खबर है कि लंबित मांगों को लेकर शिक्षकों का धरना। यहाँ पर पूरी जानकारी दी गई है। बताया गया है कि एनपीएस सहित सत्रह लंबित मांगों को लेकर उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षक संघ का अनिश्चितकालीन धरना जिला विद्यालय निरीक्षक कार्यालय के परिसर में दूसरे दिन मंगलवार को भी जारी रहा। इस दौरान शिक्षकों ने मांगों को पूरा करने के लिए शासन और प्रशासन के खिलाफ आवाज बुलंद की। अध्यक्षता ब्रजेश राय और संचालन जिला मंत्री विजय कुमार सिंह ने किया। अगली खबर है कि इतिहास के भुलाए नायकों का नया भारत कर रहा सम्मान। यहाँ पर बताया गया है कि महाराजा सुहेलदेव स्मारक एवं झील के विकास कार्य का वर्चुअल माध्यम से मंगलवार को शिलान्यास करने के बाद समारोह को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि इतिहास के भुलाए नायकों का नया भारत सम्मान कर रहा है और उनसे प्रेरित हो रहा है। विपक्षी दलों पर हमलावर प्रधानमंत्री ने कहा कि जिन लोगों ने विदेशी कंपनियों को आमंत्रित किया, वही देशी कंपनियों के नाम पर झूठ बोलकर लोगों को डरा रहे हैं। अगली खबर यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण दी गई है कि कृषि कानून से छोटे किसानों को मिलेगा लाभ। कौन-कौन किसान इस कानून से ताल्लुकात रखते हैं, कौन-कौन किसान इस कानून के समर्थन में हैं, प्रधानमंत्री जी इतना ही बता दें। फिलहाल किसके लिए लाभप्रद है, किसके लिए हानिप्रद है और किस प्रकार से छोटे किसानों को लाभ देगा, इसके संबंध में प्रधानमंत्री जी को बताना चाहिए। इतना कहने से कुछ नहीं होगा कि छोटे किसानों के लिए यह कानून बहुत ही अच्छा है, बहुत ही लाभप्रद है। हम भी कह सकते हैं, आप भी कह सकते हैं, लेकिन उसे अपनी बातों से स्पष्ट रूप से समझाने का प्रयास करें कि इस प्रकार से आपको लाभ मिलेगा। अगली खबर है कि चरणबद्ध तरीके से इलाहाबाद विश्वविद्यालय खोलने को मंजूरी। यहाँ पर पूरी जानकारी दी गई है। बताया गया है कि विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के निर्देश पर चरणबद्ध तरीके से इलाहाबाद केंद्रीय विश्वविद्यालय खोलने को मंजूरी दे दी गई है। पहले चरण में सभी संकायों, विज्ञान, वाणिज्य विधि के शोधार्थियों को परिसर में प्रवेश की अनुमति दी गई है। साथ ही उनके हॉस्टलों में रहने पर लगे प्रतिबंध को हटा दिया गया है। अगली खबर है कि परीक्षार्थियों के लिए मार्च में लगेगी पीएम मोदी की क्लास। अब पीएम मोदी जी छात्रों को क्या पढ़ाएँगे, इसके संबंध में उसी समय पता चलेगा। यहाँ पर पूरी जानकारी दी गई है। बताया गया कि बोर्ड परीक्षाओं की तारीखों के ऐलान के साथ ही इनमें शामिल होने वाले छात्रों को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की लगने वाली विशेष क्लास का भी इंतजार शुरू हो जाता है। इस साल यह विशेष क्लास मार्च के तीसरे या चौथे हफ्ते में आयोजित की जाएगी। इसकी तैयारियां तेजी से शुरू हो गई हैं।
अगली खबर है कि सरकारी शिक्षकों व कर्मचारियों को मुफ्त बीमा की सुरक्षा। आपको बता दें कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया सरकारी बैंक होने के बावजूद खाता धारकों को प्राइवेट बैंक की सुविधा मुहैया करा रहा है। सरकारी सेवाओं के शिक्षक व कर्मचारियों का सैलरी अकाउंट खोलने पर उन्हें 20 लाख रुपए तक का मुफ्त एक्सीडेंटल बीमा की सुविधा दी जाती है। शैक्षिक महासंघ के तत्वाधान में कचहरी स्थित एसबीआई जोनल कार्यालय परिसर में मंगलवार को आयोजित शिक्षकों की वित्तीय प्रबंधन में बैंकों की भूमिका विषयक संगोष्ठी अध्यक्षता करते हुए उक्त बातों पर उप महाप्रबंधक विनोद कुमार सिंह ने कही। तो महत्वपूर्ण बात है कि अगर बीमा फ्री में हो रहा है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन जो बीमा हो रहा है वह एक्सीडेंटल बीमा है। अगर आपका खुदा न खास्ता कभी एक्सीडेंट हो जाता तो आपको 20 लाख रुपए दिया जाएगा। और कई इसमें रूल हैं, उस रूल को पढ़ेंगे तभी आपको पूरी जानकारी मिल पाएगी। अगली खबर जेईई मेंस को लेकर है। जेईई मेंस में शामिल होने वाले छात्रों को एनटीए का विकल्प। यहाँ पर पूरी जानकारी दी गई है कि नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने आगामी मई माह में होने वाली मेंस परीक्षा के दौरान सीबीएसई बारहवीं की परीक्षा तिथि पड़ने की आपत्ति के बाद परीक्षार्थियों के लिए नया विकल्प दिया है। एनटीए ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर एक सूचना जारी की है। इसमें जेईई मेंस 2021 मई सत्र के लिए आवेदन करने वाले छात्रों को अपनी परीक्षा तिथि का स्वयं चुनाव करने का विकल्प दिया गया है। छात्रों को जेईई मेंस मई सत्र के आवेदन के साथ अपनी कक्षा एवं बोर्ड के बारे में जानकारी देनी होगी। तो अब तक की सबसे बड़ी खबर है। जेईई मेंस मई सत्र के लिए तीन मई से आवेदन किया जा सकता है। अगली खबर है कि प्रदेश में 8514 केंद्र बनाने का प्रस्ताव। देखिए, यूपी बोर्ड की जो परीक्षा है उसमें परीक्षा केंद्रों की संख्या बढ़ाने का प्रस्ताव दिया गया है। यूपी बोर्ड की हाई स्कूल इंटरमीडिएट परीक्षा 2021 के लिए कुल 8514 केंद्र बनाने का प्रस्ताव किया गया है। बोर्ड की ओर से वेबसाइट पर अपलोड परीक्षा केंद्रों को लेकर प्रबंधन एवं प्रधानाचार्यों को अब सीधे निदेशक एवं सचिव यूपी बोर्ड के पास 18 फरवरी 2021 तक शिकायत की जा सकती है। बोर्ड की ओर से आपत्तियों के निस्तारण के बाद परीक्षा केंद्रों की अंतिम सूची 22 फरवरी 2021 को जारी कर दी जाएगी। अगली खबर है कि बीएड बीटीसी सहित सभी पाठ्यक्रमों की छात्रवृत्ति व शुल्क प्रतिपूर्ति की होगी जांच। यहाँ पर पूरी जानकारी दी गई है कि मुख्य विकास अधिकारी की अध्यक्षता में जांच समिति गठित। यहाँ पर बताया गया कि प्रदेश सरकार छात्रवृत्ति में होने वाले घपले को देखते हुए बीएड व बीटीसी सहित सभी पाठ्यक्रमों की छात्रवृत्ति एवं शुल्क प्रतिपूर्ति की जांच कराने जा रही है। इसके लिए सरकार ने सभी जिलों में मुख्य विकास अधिकारी की अध्यक्षता में तीन सदस्यीय जांच समिति गठित कर दी है। जांच समिति की को 5 मार्च 2021 अपनी रिपोर्ट समाज कल्याण निदेशालय को देनी होगी। वहीं समाज कल्याण निदेशालय को 10 मार्च 2021 तक सरकार को रिपोर्ट देनी होगी। अगली खबर है कि एक साथ दो विषयों के महारथी बनेंगे भविष्य के टेक्नोक्रेटस। देखिए यहाँ पर पूरी जानकारी दी गई है कि मोतीलाल नेहरू राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान नए शैक्षणिक सत्र 2021-22 से अहम बदलाव करने जा रहा है। इस नई व्यवस्था के तहत भावी टेक्नोक्रेट्स विषय विशेष में दाखिला लेकर दूसरे विषय की भी पढ़ाई कर सकेंगे। इसके अलावा अनिवार्य तौर पर सोशल साइंस की भी पढ़ाई करेंगे। इसका मसौदा तैयार किया जा रहा है। अगली खबर है कि पीसीएस 2019 को लेकर उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा पीसीएस 2019 का अंतिम परिणाम तैयार कर लिया गया। परिणाम कब तक आएगा इसके संबंध में आपको बताना चाहता हूं कि प्रदेश को नए पीसीएस अफसरों की सौगात जल्द मिलने वाली है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने पीसीएस 2019 का अंतिम परिणाम तैयार कर लिया है। जरूरी कार्रवाई करने के बाद परिणाम 20 फरवरी 2021 तक जारी किया जा सकता है, इसकी उम्मीद जताई जा रही है। तो मुझे जो जानकारी है कि फरवरी के तीसरे सप्ताह में परिणाम जारी हो जाएगा, जैसा कि मेरे द्वारा बहुत पहले ही बताया गया था। और जो बीस से 2020 की मुख्य परीक्षा की कापियों का मूल्यांकन जारी है, इसका परिणाम भी फरवरी महीने के अंत तक जारी किया जाएगा। मेरे द्वारा बता दिया गया था कि 20 से 27 के बीच में परिणाम आएगा, तो प्रबल संभावना कि 20 से 27 के बीच परिणाम जारी कर दिया जाएगा। तो आप लोग धैर्य बनाए रखें, दोनों ही परिणाम इस माह आने की संभावना है। अगर किसी कारण से परिणाम नहीं आ पाता है तो मार्च के प्रथम सप्ताह तक किसी भी हाल में जारी कर दिया जाएगा दोनों परिणाम। फिलहाल पीसीएस 2019 का परिणाम इसी माह जारी कर दिया जाएगा, एकदम कंफर्म है। अगली खबर है कि आरक्षण पर टिकी निगाहें, दावेदारों की धड़कनें भी बढ़ी। त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव को सीटवार निर्धारण की कवायद शुरू। आपको बता दें कि समय से चुनाव कराना बहुत बड़ी चुनौती है और हाई कोर्ट के निर्देश पर समय से चुनाव कराना पड़ेगा। जिले के पाँच हज़ार पाँच सौ सैंतीस लोग किए गए पाबंद। तो आगामी त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव को लेकर यह कड़ा फैसला लिया गया है। त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव को लेकर जारी आरक्षण की अधिसूचना के बाद दावेदारों की धड़कनें तेज हो गई हैं। बीडीसी, ग्राम प्रधान, जिला पंचायत सदस्य की आरक्षण सीट पर सभी की निगाहें टिकी हुई हैं। जिन पंचायतों में लंबे समय से परिवर्तन नहीं हुआ है, वहां बदलाव की पूरी संभावना जताई जा रही है। 20 फरवरी 2021 तक आरक्षण तय कर लिया जाएगा। तो अब तक की सबसे बड़ी खबर है। अगली खबर है कि अल्पसंख्यक कॉलेजों में अटकी असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्ती। यहाँ पर लिखा हुआ कि अल्पसंख्यक माध्यमिक विद्यालयों में फंसी है भर्ती, नए आयोग के गठन के बाद भर्ती के आसार। तो जब तक नए आयोग का गठन नहीं होगा तब तक यह भर्ती शुरू होने की संभावनाएं कम है, तो आपको थोड़ा और इंतजार करना पड़ सकता है। अगली खबर की बेसिक और उच्च शिक्षा के शिक्षकों पर कार्रवाई के लिए नहीं लेनी होगी मंजूरी। तो अब तक की सबसे बड़ी खबर है, आयोग गठन में रुकावट बन रहे मुद्दों के समाधान को बनी सहमति। उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा आयोग के गठन के लिए राज्य सरकार विधानमंडल के बजट सत्र में नया विधेयक ला सकती है। आयोग के गठन में रुकावट बन रहे विभिन्न मुद्दों को सुलझाने के लिए शासन स्तर पर विभागों के बीच सहमति बन चुकी है। तय हुआ है कि बेसिक और उच्च शिक्षा से जुड़े शिक्षकों को उनकी सेवा नियमावली पर नियमावली के अनुसार दंडित करने को मौजूदा व्यवस्था बरकरार रहेगी। तो अब तक की सबसे बड़ी खबर है। अगली खबर की आज जारी हो सकती है तबादले की सूची। सरकारी प्राइमरी स्कूलों में शिक्षकों के पारस्परिक तबादले की सूची बुधवार को जारी हो सकती है। इसमें एक वर्ष की सेवा अवधि वाली शिक्षिकाओं व तीन वर्ष की सेवा अवधि वाले शिक्षकों की भी तबादले हो सकेंगे। अगली खबर है कि दिव्यांग छात्रों को हर माह मिलेंगे दो सौ रुपये। अब दो सौ रुपये में क्या होगा यह देखने वाली बात होगी, लेकिन चुनाव 2022 का आने वाला है तो दो सौ रुपये ही काफ़ी है। परिषदीय स्कूलों में दिव्यांग छात्रों को सशक्त बनाने और शिक्षा से जोड़ने के लिए महीने उन्हें दो सौ रुपये वित्त का आर्थिक सहायता दी जाएगी। स्कूल शिक्षा महानिदेशक ने नौ हज़ार एक सौ छः दिव्यांग छात्रों को दस महीने की वृत्तिका वितरित करने के लिए एक करोड़ बयासी लाख सोलह हजार रुपये मंजूर किए हैं। अगली खबर है जूनियर हाई स्कूल शिक्षक भर्ती को लेकर। जूनियर हाई स्कूल शिक्षक भर्ती का विज्ञापन कल। प्रदेश के तीन हजार उनचास अशासकीय सहायता प्राप्त एडेड जूनियर हाई स्कूल के लिए शिक्षक भर्ती का विज्ञापन गुरुवार को जारी होगा। प्रधान अध्यापक की तीन सौ नब्बे और सहायक अध्यापक की एक हजार पाँच सौ चार सहित कुल अट्ठारह सौ चौरानवे पदों पर चयन लिखित परीक्षा से होगी। दोनों की परीक्षाएँ अलग अलग होंगी। ढाई घंटे की परीक्षा में 150 प्रश्न पूछे जाएँगे। तो अब तक की सबसे बड़ी खबर है, लेकिन आयु सीमा विवाद में फंसी एलटी ग्रेड के 245 अभ्यर्थी चयनित। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती परीक्षा 2018 पूरी हो चुकी है। सभी 15 विषयों का परिणाम जारी करके सत्यापन की प्रक्रिया भी पूरी कर ली गई है। चयनितों को नियुक्ति देने की प्रक्रिया चल रही है, लेकिन तय आयु सीमा पार कर चुके करीब 245 चयनित अभ्यर्थियों का भविष्य अब भी अधर में है। इनका मामला इलाहाबाद हाईकोर्ट में लंबित है। एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती 2016 में निकली थी ताकि मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने मेरिट के आधार पर तिरानवे सौ पदों पर भर्ती निकाली थी। अभ्यर्थियों से आवेदन भी लिए गए थे, लेकिन 2017 में सूबे की सत्ता बदल गई। सीएम आदित्यनाथ ने पदों की संख्या बढ़ाकर दस हज़ार सात सौ अड़सठ कर दी। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने लिखित परीक्षा के आधार पर भर्ती का जिम्मा दिया गया। इसका विज्ञापन 15 मार्च 2018 को जारी करके नए सिरे से आवेदन लिया गया, लेकिन आयु सीमा जो पार कर चुके कैंडिडेट हैं उनका मामला इलाहाबाद हाईकोर्ट में विचाराधीन अभी तक फाइनल डिसीजन नहीं आ पाया। जब तक डिसीजन नहीं आएगा तब तक ये लोग अधर में हैं। अब देखना होगा कि हाई कोर्ट का फाइनल डिसीजन क्या होता है। आगे कोई जानकारी मिलेगी किसी भर्ती के संबंध में इस चैनल के माध्यम से दी जाएगी। इसी प्रकार की जानकारी के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहें। जय हिंद, जय भारत दोस्तों, नमस्कार।